हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका स्पेशल kitchen नाइन में। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपको आम और साबूदाना की बहुत ही टेस्टी स्वीट रेसिपी बताने जा रही हूँ, जो काफ़ी आपको पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक आम लिए हैं, पके वाले आम, और पके वाले आम को छोटे छोटे टुकड़े में ये देखिए मैंने इस तरह से कट्स कर लिए हैं और लगभग मेरे पचास से पचहत्तर ग्राम साबूदाने होंगे। फिर आपको एक मोटी बर्तन में आधा किलो दूध लेने हैं। ये देखिए बर्तन हमारे काफ़ी मोटे हैं और इसमें मैंने आधा किलो दूध लिए हैं। आप कोई भी दूध ले सकते हैं। और फिर मैंने इसमें डाला है दो चम्मच कॉर्नफ्लावर। जी हाँ दोस्तों, कॉर्नफ्लावर डालने से ये काफ़ी गाढ़े हो जाएँगे और इसे तुरंत मिलाना पड़ेगा। ये देखिए, और अगर आपके पास कॉर्नफ्लावर नहीं है तो आप दो से तीन चम्मच आप मिल्क पाउडर का भी यूज कर सकते हैं। पाउडर दूध जो मिलते हैं पाँच से दस रुपये पैकेट वाले, आप इजीली ले लें और उसे आप अच्छी तरह से मिक्स कर दें। और एक उबाला आने तक इसे पकाना है। और ये देखिए मैं मात्रा बता रही हूँ, ये लगभग मैंने एक कटोरी लिए हैं साबूदाना और उससे डेढ़ कटोरी लिए हैं मैंने चीनी। चीनी थोड़ी ज़्यादा मात्रा में जाएगी दोस्तों, क्योंकि ठंडे होने के कारण ये थोड़ी फीकी हो जाती है, इसीलिए आपको चीनी लगभग साबूदाना से, जब साबूदाना एक कटोरी है तो ये चीनी को आपको डेढ़ कटोरी लेना है और इसे अच्छी तरह से आपको चलाते रहना है। ये देखिए दूध में उबाला आ रहा है। और हाँ दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। और आपको एक भी वीडियो की रेसिपी हमारी पसंद आती है तो एक लाइक ज़रूर करें दोस्तों। अगर ये भी वीडियो आपको पसंद आ रही है तो एक लाइक ज़रूर करें। ये देखिए दूध में उबाला आने के बाद अब मैं इसे चेक कर लेती हूँ। ये देखिए चम्मच की सहायता से दूध हमारे काफ़ी गाढ़े हो चुके हैं। लगभग पाँच से छः मिनट मैंने इसे कुक किया होगा। अब चलिए आगे के प्रोसेस में पाँच से छः गिलास आपको लेने हैं पानी यही कटोरी से, और इसमें मैंने सारे साबूदाना को डाल दिया है ताकि ये अच्छी तरह से पक जाए और इसे बिल्कुल ट्रांसपेरेंट होने तक आपको अच्छी तरह से पकाना है और बीच बीच में इसे चलाते रहना है दोस्तों, नहीं तो ये नीचे से चिपक जाते हैं। ये देखिए साबूदाना हमारे अच्छी तरह से पक रहे हैं, कुक हो रहे हैं। इसे अच्छी तरह से आपको कुक करना है। ये देखिए लगातार इसे चलाते रहें, नहीं तो ये नीचे से चिपक जाएँगे। ये देखिए अच्छी तरह से कुक हो गए हैं हमारे साबूदाना। चलिए अब आगे के प्रोसेस में ये आम है। ये देखिए मैंने एक से डेढ़ आम को अच्छी तरह से कट्स कर लिए हैं। ये बिल्कुल मीठे वाले आम हैं, आप देख सकते हैं। आधे आम को इसमें अच्छी तरह से पीस लेना है। लगभग तीन तिहाई आम को मैंने पीस लिया है मिक्सर ग्राइंडर में। और ये जो दूध मेरे जो ठंडे हो गए थे मैं उसे ऐड कर दूँगी इसी में। आप चाहे तो डायरेक्ट भी पीस सकते हैं आम को ही, लेकिन मैंने हल्के से दूध ऐड कर दिया है। ये देखिए बहुत ही बारीक और बहुत ही फाइन पेस्ट हमारा तैयार हो चुका है दूध वाले। ये देखिए अब मैं इसे अच्छी तरह से एक बर्तन में निकाल लूँगी। साबूदाना भी हमारे पक चुके हैं। अब इसे मैं अलग से निकाल लूँगी, नहीं तो आप इसी पानी में छोड़ देंगे तो ये बिल्कुल ही जम जाएँगे और एक्स्ट्रा कुक भी हो जाएँगे, इसीलिए आप इसे अलग छान के निकाल लें। और ये देखिए दूध है मेरे, अब मैं इसमें साबूदाना मिला दूँगी। ये देखिए जितने भी साबूदाना मैंने पकाए थे ट्रांसपेरेंट हो चुके हैं, अब मैं सारे इसमें मिला दी हूँ। और आप इसको लगातार अच्छी तरह से चलाते रहना है। गैस की फ्लेम आप मेरी बंद है, ये देखिए, और इसे अच्छी तरह से आपको मिक्स कर लेने हैं। और उसके बाद आपको मिलाने हैं ये आम के पल्प। आम के पल्प मिलाने से ये काफ़ी टेस्टी हो जाएँगे और ये मैंगो डेजर्ट ही है, इसलिए आम को तो मिलाना बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों। और इसे अच्छी तरह से आपको मिक्स कर दें।
इसे आप ठंडा या गर्म दोनों तरह से खा सकते हैं, या आप इसे ड्रिंक की तरह यूज कर सकते हैं, या आप इसे खीर की तरह भी यूज कर सकते हैं। और फिर मैंने डाला है कुछ कटे हुए ड्राई फ्रूट्स, जैसे कि अखरोट, हल्के से मैंने डाले हैं काजू, काजू भी डाल सकते हैं और आपके जो भी मनपसंद ड्राई फ्रूट्स है आप उसे डाल सकते हैं। और फिर मैंने जो पीसेस बचा लिए थे आम के, फिर मैंने उसे डाला है ताकि इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आए और बिल्कुल ही टैंगी टेस्ट लगे। और इसे आपको अच्छी तरह से मिक्स करने हैं। ये देखिए अच्छी तरह से मिक्स होने के बाद ये हमारे तैयार हो चुके हैं बिल्कुल मैंगो स्वीट डेजर्ट। ये देखिए mango sabudana sweet dessert. आप इसे फिर ग्लास में या फिर एक कटोरी में आप किसी में भी आप निकाल सकते हैं। ये देखिए मैं शीशे वाले कटोरी में निकाल रही हूँ। इसे आपको फ्रिज में रख देने हैं और इसे अच्छी तरह से बिल्कुल ही ठंडा ठंडा सर्व करना है। ये काफ़ी टेस्टी लगती है दोस्तों और इस गर्मियों में तो एक बार आप इसे ज़रूर बनाएं। तो कैसी लगी आज की हमारी ये रेसिपी, ये हमें आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। तब तक के लिए फिर से मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।